नमस्कार दोस्तों, हम लोग UPSC CDS 2022 के जो एग्जाम हुए उसमें आए पॉलिटी के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे। ऑलरेडी हमने काफ़ी सारे क्वेश्चन किए थे, अब आगे के क्वेश्चन करेंगे। हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी का पार्ट वन ये सारा मैंने कवर कर लिया है, बाकी के सब्जेक्ट्स भी अब करते जाएंगे। देखिए फोर्टी एट्थ नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है कि कौन सा ऑप्शन है जो बेस्ट डिस्क्राइब करता है ब्रिक्स को। तो ब्रिक्स के बारे में आपने ज़रूर पढ़ा होगा। ब्रिक्स क्या है? ब्रिक्स एक पांच इमर्जिंग इकोनॉमीज़ का देश, देशों का संगठन है। और मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में इस पर बात नहीं करूंगा क्योंकि मैं चाहता हूं कि वर्ल्ड के जितने इंपॉर्टेंट एसोसिएशन हैं, जैसे ब्रिक्स हो गई और जो बाकी के जो ऑर्गेनाइजेशन है, उन पर मैं एक अलग से वीडियो लेकर के आऊँ ताकि सारी चीज़ों को एक साथ डिस्कस कर सकूँ। वैसे इसका करेक्ट आंसर क्या है? क्या ये न्यूक्लियर पावर का ग्रुप है? क्या ये इंडस्ट्रियल नेशन का ग्रुप है? क्या ये फाइव मेजर इमर्जिंग इकोनॉमीज़ का ग्रुप है? तो बिल्कुल सी यहाँ पे करेक्ट है। आगे बोला गया group of five potentially strong UN security council member, नहीं ये भी गलत है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। सो ब्रिक्स अक्सर ही न्यूज़पेपर के अंदर कवर्ड होता है। ब्रिक्स के बारे में थोड़ा समझ लीजिए। ये जब बना तो चार देशों के साथ मिलकर बना, चार देशों का संगठन था, ऑर्गेनाइजेशन था, बी आर आई सी ब्रिक। इसमें कौन कौन से देश थे? ब्राजील थी, रसिया, इंडो, रसिया, इंडिया और चाइना, ये चार देश थे। चाइना है, ध्यान रखिए। और जब बाद में दो हज़ार दस में इसे साउथ अफ्रीका जुड़ा तो ये फाइनली ब्रिक्स बन गया। और ये पांच इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं और इन देशों का ये संगठन है। नाउ ब्रिक्स से बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, बट मैं इसकी सेपरेट वीडियो में इसे कवर करूंगा। फिलहाल एक अच्छा क्वेश्चन देखते हैं इस पे जो आया है। देखिए ये क्वेश्चन सी ए पी एफ 2009 में आया है, बट ये बहुत ही रेलेवेंट लगा मुझे ये क्वेश्चन, ताकि इसमें मैं एक बात सिखाना चाहता हूँ आपको। देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है in the year 2009 the leader of the BRIC countries held their first summit in Yekaterinburg, यानी एक नाम दिया गया, उसके बेसिस पे बताया गया कि 2009 में जो ब्रिक्स कंट्रीज के लीडर है यहीं पे फर्स्ट अपना सबमिट किए थे। दूसरा बोला जा रहा है गोल्डन मैन सेक्स के अनुसार, सेट्स के अनुसार जो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट बैंकिंग और सिक्योरिटीज फर्म है वो इकोनॉमिक पोटेंशियल है ब्रिक का, और इस तरह से बात बोली गई। ये बड़ी बड़े सारे लेंदी स्टेटमेंट्स है, बट जब आप यहाँ पे डी देखेंगे, असल में क्या होता है ना, इतने सारे फैक्ट किसी को डेफिनेटली पता नहीं होंगे, बट लोग क्या होते हैं ये क्वेश्चन पढ़ेंगे उन्हें लगेगा कि नहीं ये तो बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, इसे छोड़ के आगे बढ़ते हैं। लेकिन जब आप डी ऑप्शन में जाएंगे, Brazil, Russia, India and Canada are the members of BRIC. Canada इसका मेंबर नहीं है बल्कि चाइना मेंबर है। तो अब देखिए ये तो हर किसी को पता होगा ऑफकोर्स, क्योंकि देशों के नाम किस ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हैं खास करके ब्रिक्स के अंदर, ये तो पता ही होता है। बट यहाँ पे होता है क्या, एग्जामिनर माइंडसेट चेक करना चाहता है आपका कि आप लास्ट तक पढ़ के यहाँ पे क्वेश्चन को समझ पाते हो या नहीं, ठीक है। इसलिए मैंने ये क्वेश्चन लिया, हालांकि मैं सारी ऑर्गेनाइजेशन की कवर करूंगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन डी, क्योंकि हमसे not correct पूछा गया था। सो इसका करेक्ट आंसर हमने देख लिया, ऑप्शन सी है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला देखिए बोला जा रहा है इंडियन फेडरलिज्म का कौन सा कैरेक्टरिस्टिक फीचर नहीं है, भारतीय संघवाद के अंदर कौन सी विशेषता नहीं देखी जाती। The federating unit consented to form a union, यानी इंडिया के अंदर ऐसा हुआ है कि जो फेडरेटिंग यूनिट है वो सारी मिलके एक यूनियन बनाई हुई है। दूसरा बोला गया रेजिडुअरी पावर वेस्ट करती है सेंटर के साथ, यानी जो पावर, जैसे अगर मैं बात करूँ सेवेंथ स्केड्यूल के अंदर तो तीन तरह के लिस्ट बताए गए हैं, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। तो जो पावर कहीं पे भी कवर्ड नहीं है वैसी पावर किसके हाथों में जाएगी, तो सेंटर के हाथों में, राइट। ये पहले से भी चलता आ रहा था। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1930 की बात, 35 की बात करें तो वहाँ पे भी यही बोला गया था कि जो रेजिडुअरी पावर उस टाइम पे खैर गवर्नर जनरल के पास थी, राइट। लेकिन जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो उसके बाद हमने ये प्रोविजन रखा कि ये जो रेजिडुअरी पावर है, अवशिष्ट शक्तियाँ जो बच गई हैं, जो किसी भी लिस्ट के अंदर शामिल नहीं है, उसे सेंटर के हाथों में दिया जाएगा। ठीक है, अब अगला, हालांकि ये जो मैंने आपको बताया ये भी सिविल सर्विसेज का कुछ पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगला देखिए सिंगल सिटीजनशिप, हमें पता है कि भारत देश के अंदर सिंगल सिटीजनशिप चलती है। चौथा देखिए an extensive union and concurrent list, हाँ तो हमें यूनियन और कॉन्करेंट लिस्ट भी दी गई है और ये भी इंडियन फेडरलिज्म का पार्ट है। सो आपको पता होगा इंडियन फेडरलिज्म एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अभी सीएपीएफ में भी एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आया इंडियन फेडरलिज्म के ऊपर, बट वो क्वेश्चन खैर सॉल्व मैंने कर दिया और आपको डिटेल में बता भी दिया था। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो जरूर देखिए, वहाँ पे मैंने डिटेल में फेडरलिज्म के ऊपर बात की है। फिलहाल अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन ए है, क्योंकि ये जो बात बोली जा रही है ना कि फेडरेटिंग यूनिट कंसेंट करेगी उसके बाद यूनियन बनाएगी, ये इंडिया का पार्ट नहीं है। ये अगर आप देखें अमेरिका के अंदर फिफ्टी जो फेडरेटिंग यूनिट है वो कंसेंट के अंदर आई और एक देश बनाई। लेकिन इंडिया में जो फेडरलिज्म अडॉप्ट किया गया ना वो कनाडा के मॉडल पे है। यानी कनाडा के मॉडल के अंतर्गत ये है कि जैसे हमारे देश के अंदर पहले एक देश यूनियन गठित हुआ, उसके बाद उसे फेडरेटिंग यूनिट यानी राज्य में रखा गया। यानी कहने का अर्थ यह है कि अगर कोई राज्य चाहे तो भारत देश से डेफिनेटली सेपरेट नहीं हो सकती, और ये भारतीय फेडरलिज्म का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। सो, एक क्वेश्चन का आपको आंसर करना है कमेंट बॉक्स के अंदर। बोला जा रहा है कि इंडियन फेडरलिज्म का कौन सा फीचर नहीं है। पहला बोला गया इंडिया में इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, दूसरा बोला गया power have been clearly divided between centre and state, तीसरा बोला गया federating unit have been given unequal representation in the Rajya Sabha, यानी राज्यसभा में अनइक्वल रिप्रेजेंटेशन दिया गया। चौथा बोला जा रहा है it is the result of an agreement among the federating units, यानी ये फेडरेटिंग यूनिट के बीच के एक एग्रीमेंट का परिणाम है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर करना है। दोस्तों एक दो बहुत ही महत्वपूर्ण बातें समझ लीजिए इंडिया के फेडरल सिस्टम से संबंधित। सबसे पहला बोला गया है हमारा जो भारत का संविधान है वो एक फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को स्टेब्लिश करता है, और इस, इसमें हमारे संविधान के अंदर बहुत सारे फेडरेशन के फीचर्स देखने को मिलते हैं। जैसे अगर आप फेडरल कंट्रीज में देखें तो टू गवर्नमेंट की बात की जाती है, डिवीजन ऑफ पावर की बात की जाती है, लिखित संविधान होना चाहिए, संविधान सुप्रीम होना चाहिए ना कि पार्लियामेंट, रिजिडिटी होनी चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन, थोड़ा डिफिकल्ट होना चाहिए अमेंडमेंट करना संविधान के अंदर, इंडिपेंडेंट जुडिशरी होना चाहिए और बाई कैमरलिज्म। ये जो सारे फीचर मैंने बताया वो फेडरलिज्म का पार्ट है जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है। लेकिन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कुछ ऐसे भी प्रोविजन है जो कि आप कह सकते हैं नॉन फेडरल है या फिर यूनिटरी है नेचर में। जैसे अगर मैं इस तरह के प्रोविजन की बात करूं तो हमारा सेंटर कहीं कहीं पे स्ट्रॉन्ग होता है, सेंट्रल ही स्ट्रॉन्ग है। दूसरा बोला गया सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन देखने को मिलता है ना कि डबल कॉन्स्टिट्यूशन। सिंगल सिटीजनशिप देखने को मिलता है जो कि नॉन फेडरल फीचर है। संविधान फ्लेक्सिबल भी है, कहीं कहीं पे चेंजेस भी हो सकते हैं बहुत ही ईजिली। इंटीग्रेटेड जुडिशरी है और appointment of state governor by the centre. उसके बाद ऑल इंडिया सर्विसेज देखने को मिलती है, इमरजेंसी प्रोविजंस मिलते हैं। तो ये सारे आप कह सकते हैं नॉन फेडरल फीचर भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का एक पार्ट है।
लेकिन एक बात और समझिए, हमारे संविधान के अंदर कहीं पे भी फेडरेशन वर्ड का जिक्र नहीं मिलता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत बार एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है। लेकिन फेडरेशन के जगह पे क्या मिलता है, आर्टिकल वन की अगर आप देखें तो आर्टिकल वन के अंदर बोला गया है India is a union of states, Bharat राज्यों का एक संघ होगा। इसका अर्थ दो बातें ये निकलती है यहाँ से कि जो इंडियन फेडरेशन है it is not the result of an agreement by the states, यानी स्टेट्स ने एग्रीमेंट करके भारत देश को नहीं बनाया है, बल्कि भारत देश अपने आप में। और इसके अलावा एक बात और है कि no state has the right to secede from the federation, यानी इस संघवाद के ढांचे से कोई भी राज्य को बाहर निकलने का प्रोविजन नहीं है। डेफिनेटली ये हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। एक दो बातें और समझिए, अक्सर ही एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि किस स्कॉलर ने हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को किस तरह का बताया है। जैसे अगर मैं बात करूं तो quasi federal term Indian constitution के लिए, भारत के ढांचे के लिए यूज़ किया है केसी वियर ने। तो उसके बाद बार्गेनिंग फेडरलिज्म कहा गया है मॉरिस जोन्स के द्वारा, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म नाम दिया गया ग्रेनविल ऑस्टिन, काफ़ी बड़े ब्रिटिश स्कॉलर थे उनके द्वारा, और federation with a centralising tendency Ivor Jennings ने। ये नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, अक्सर ही एग्जाम में मैच the column के रूप में ये पूछा जाता है। I know मैं काफ़ी ज़्यादा लेंदी हो जा रहा हूँ इन क्वेश्चंस को लेके, बट मेरा ये मोटिव है कि अगर अगली बार फेडरलिज्म के अंतर्गत कोई दूसरे प्रोविजन को डाल के पूछ दिया जाए, जैसा कि अक्सर किया जाता है, तो उसमें आप कंफ्यूज ना हो, बहुत ही जल्दी से आंसर करें। अगर कोई भी टॉपिक मैं कवर कर रहा हूँ और उससे दोबारा क्वेश्चन आए उससे रिलेटेड प्रोविजन से, उस कंसेप्ट से, तो वो आपके गलत नहीं होने चाहिए। इसका करेक्ट आंसर फिर हमने देखा ऑप्शन ए है। हमारे इंडियन यूनियन के अंदर ऐसा फेडरेटिंग यूनिट ने कंसेंट नहीं किया है, बल्कि हमारे इंडिया एज अ होल बना, जैसे कनाडा का फेडरलिज्म है उसी तरह से हमने इंडियन फेडरलिज्म को अडॉप्ट किया है। अगला क्वेश्चन देखिए सिक्सटी थर्ड नंबर, बोला जा रहा है हमारे संविधान के आर्टिकल 91 के according as it stands amended include which of the following, यानी इसके अंदर कौन कौन से प्रोविजन शामिल हैं। पहला बोला गया स्पीच एंड एक्सप्रेशन की फ्रीडम, यानी भारत में जो वाक स्वतंत्रता और एक्सप्रेस करने की स्वतंत्रता दी जाएगी आर्टिकल 19(1 के तहत। असेंबल कर सकते हैं आप पीसफुली और बिना आर्म्स के। दूसरा बोला गया प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकते हैं और डिस्पोज कर सकते हैं। ये देखिए ये बात है जो आर्टिकल 19 के अंतर्गत आपको बतानी है शामिल है या नहीं। चौथा बोला गया to move freely throughout the territory of India, यानी भारत के टेरिटरी के अंदर आप फ्रीली मूव कर सकते हो पूरे भारत के टेरिटरी के अंदर। कौन कौन से प्रोविजन आर्टिकल 19(1 का पार्ट है, तो देखिए ये जो थर्ड वाला प्रोविजन है, आपको पता होगा कि जो प्रॉपर्टी को लेकर बात है, राइट टू प्रॉपर्टी, ये हमारे फंडामेंटल राइट से ऑलरेडी हटा दिया गया है। आर्टिकल 300 ए के तहत लीगल राइट की श्रेणी में रख दिया गया है। ना आपको ये बताना है कि अभी जो इंडिया के कंटेक्स्ट में, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू प्रॉपर्टी किस पार्ट के अंतर है और किस भा-, भारत के संविधान के किस पार्ट के अंतर्गत है, ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन अभी पूछा गया एचसीएस में, तो याद रख लीजिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनेगा। तो आपको उसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना है। और या इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो थ्री वाला जो है वो ऑफकोर्स फंडामेंटल राइट के अंतर्गत ये प्रोविजन नहीं है, तो थ्री को हम एलिमिनेट करेंगे, बाकी के तीनों बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट होगा।
नाउ अगर बात करें इस क्वेश्चन की सोर्स की, तो ऑफकोर्स लक्ष्मीकांत के अंदर कवर्ड ही होगा, बट मैं हमेशा इन इस तरह के आर्टिकल वाले क्वेश्चंस के लिए यूज़ करता हूँ बेयर कॉन्स्टिट्यूशन। उसकी मैं आपको टेलीग्राम के अंदर वो प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आपको क्या करना है बहुत ही ध्यान से इसे समझ लीजिए। हर बार आपके दो से चार नंबर बढ़ जाएंगे अगर आप इसे अच्छे से समझ लेते हैं तो। वहाँ से आपको क्या करना है, फंडामेंटल राइट्स के बारे में, फंडामेंटल ड्यूटीज़ और डीपीएसपी, इन तीनों के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स उसी बेयर कॉन्स्टिट्यूशन से कवर करने हैं, क्योंकि वहाँ पे जो आर्टिकल्स हैं वो बहुत डिटेल में और बहुत ही सही वे में जैसा आपसे क्वेश्चन फ्रेम किया जाएगा वैसे ही पूछा जाता है। सो, क्या क्या प्रोविज़न है जल्दी से देख लेते हैं। सबसे पहला यह है कि सभी सिटीजन के पास राइट टू स्पीच होगी और एक्सप्रेशन की फ्रीडम होगी। दूसरा, असेंबल कर सकते हैं पीसफुली बिना कोई आर्म्स के। तीसरा, एसोसिएशन और यूनियन बनाने की भी जो राइट है वो दी गई है इसके अंतर्गत कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की। और to move freely throughout the territory of India. उसके बाद बोला गया रिजाइड और सेटल कर सकते हैं इंडिया के टेरिटरी के किसी भी पार्ट में, हालांकि कुछ कुछ एक्सेप्शन है इनके अंदर। To practice any profession और टू कैरी और एनी ऑक्यूपेशन ट्रेड और बिजनेस, आप कोई भी प्रोफेशन को प्रैक्टिस कर सकते हैं अंडर आर्टिकल 19 के तहत। अब देखिए इस तरह के क्वेश्चन ना आपको रटने नहीं है कि आप आर्टिकल 19 के छः जो प्रोविजन है उसको रटना शुरू कर दें, या आर्टिकल 21 के अंतर्गत जो जो चीज़ें दी गई है उसे रटना नहीं। आप बस ये समझ के चलिए कि अगर कोई पार्ट है, जैसे अगर यहाँ पे प्रॉपर्टी वाली जो बात की जा रही है, या आप खुद सोचेंगे कि ये फंडामेंटल राइट से इसे तो हटा दिया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ उसके बाद इसे हटाया गया, तो ये चीज़ें आप अगर समझ के चलेंगे तो फिर आप आसानी से आंसर कर सकते हैं। हालांकि मैं अलग से वीडियो सीरीज बनाऊंगा जिसमें सारे के सारे फंडामेंटल राइट से जितने भी क्वेश्चन आए। देखिए मैं एक बात कहता हूँ, पॉलिटी के अंदर फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी और फंडामेंटल ड्यूटीज़, ये तीन प्रोविज़न अकेले में 25% सिलेबस कवर करते हैं और पार्लियामेंट अकेले 30% सिलेबस कवर करता है। अगर आप इन दोनों को कर लेंगे तो 50 टू 60% पॉलिटी के क्वेश्चन आपके ऐसे ही हो जाएंगे इन चार चैप्टर से। तो इन्हें सबसे ज़्यादा आपको ध्यान से पढ़ना होगा, समझना पड़ेगा। नाउ अगला क्वेश्चन देखिए सिक्सटी फोर्थ नंबर, बोला गया इलेक्शन कमीशन के संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है, not correct पे ध्यान देना है। देखिए अब ज़्यादातर क्वेश्चन not correct पे आते हैं। पहला बोला गया ये कंडक्ट करता है election of the office of vice president of India. हाँ बिल्कुल सही बात है, इलेक्शन कमीशन किन चीज़ों को, किन चीज़ों के लिए इलेक्शन करवाता है? दोस्तों इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से संबंधित बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रोविजन है जो आपको याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन इससे अक्सर ही आते हैं। तो मैं चाहूँगा अलग से एक वीडियो में डिस्कस करूं कितने क्वेश्चन आए हैं। और फिलहाल ये समझ लीजिए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को पावर दी गई आर्टिकल 324 के अंतर्गत, और तीन बातों पर आपको फोकस करना है। आप इसके निमोनिक बना लीजिए, S D C, superintendence, superintendence, direction और कंट्रोल। ये तीन चीज़ें करेगा किनके इलेक्शन पे, किनके इलेक्शन पे ध्यान दीजिए, पार्लियामेंट पे, स्टेट लेजिस्लेचर पे, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के ऑफिस पे। इन चार इलेक्शन का जो काम है ये पावर वेस्ट की गई है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंतर्गत। लेकिन पंचायत के चुनाव कौन करवाएगी? State election commissioner.
स्टेट इलेक्शन कमीशन पंचायत के चुनाव करवाएगी, यह बहुत ही कंफ्यूजिंग है, इसे ध्यान से समझ लीजिए दोबारा। देखिए election commission of India state legislature के चुनाव करवाएगी, ना कि स्टेट इलेक्शन कमीशन। कभी आप सोचे कि हाँ स्टेट लेजिस्लेचर की चुनाव जो है वो स्टेट इलेक्शन कमीशन को पावर दी गई होगी, तो ये गलत हो जाएगा। यही सब तो कंफ्यूजिंग टॉपिक पॉलिटी के अंदर होते हैं वो जो आपको समझने हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया चार ऑफिस के इलेक्शन करवाएगी। सबसे पहला मैंने बताया पार्लियामेंट के, दूसरा स्टेट लेजिस्लेचर के, तीसरा प्रेसिडेंट के और चौथा वाइस प्रेसिडेंट के। ये चार जो इलेक्शन, ये चार ऑफिस का election election commission of India करवाएगी। उसके बाद एक बात और यहाँ पे देखिए, पंचायत और म्युनिसिपैलिटीज के इलेक्शन से संबंधित नहीं है election commission of India. For this constitution of India provides for a separate state election commission. इन चीज़ों के इलेक्शन के लिए, पंचायत और म्युनिसिपैलिटीज के इलेक्शन के लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने अलग से प्रोविजन कर रखा है स्टेट इलेक्शन कमीशन का। सो ऑप्शंस यहाँ पे देखिए, it conducts election to the office of vice president, बिल्कुल सही है, हमने देखा चार ऑफिस का इलेक्शन करवाती है। Election commission can be remove from his office without the recommendation of chief election commission, ये बात गलत है। चीफ इलेक्शन कमीशन के रिकमेंडेशन के बाद ही इलेक्शन कमिश्नर को हटाया जाता है, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे, आपको पता होगा चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो अन्य मेंबर भी होते हैं, तो टोटल थ्री मेंबर बॉडी है फिलहाल। हालांकि मैं सेपरेट में इसे डिस्कस करूंगा, बट फिलहाल यहाँ पे ये समझ लीजिए कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की रिकमेंडेशन की जरूरत पड़ेगी इलेक्शन कमिश्नर को हटाने के लिए। तीसरा बोला गया election commission appointed by the president of India, ये तो बिल्कुल सही है। Governor of state is constitutionally bound to provide support staff to the election commission if required. देखिए संवैधानिक रूप से बाउंड किया गया है गवर्नर ऑफ स्टेट को कि वो अगर स्टाफ प्रदान करे, स्टाफ प्रोवाइड करे अगर जरूरत पड़ती है इलेक्शन कमीशन को, तो, तो ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हमें not correct पूछा गया, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा। सो, यहाँ पे अगर आपको कोई ऑप्शन कंफ्यूज कर सकती थी तो वो थी ऑप्शन डी, लेकिन अगर आप देखें आर्टिकल 324 के क्लोज 6 की, तो ये बात बिल्कुल सही है। तो इस तरह के क्वेश्चन ना जब एलिमिनेशन में दो ऑप्शन अटक जाते हैं तो फिर आपको ये सोचना पड़ेगा कि कौन सी बात बिल्कुल ही गलत है। जैसे यहाँ पे अगर आपने इलेक्शन कमीशन को कवर किया टॉपिक को, तो ये आपने बहुत ही डिटेल में पढ़ा होगा कि ऐसी बात है कि इलेक्शन कमीशन की रिकमेंडेशन जरूरी होती है बाकी के इलेक्शन कमिश्नर्स को हटाने के लिए, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की रिकमेंडेशन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए बोला गया है प्रियम्बल से संबंधित कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। पहला है equality of status and equality of opportunity find mention in the preamble. तो ये तो आपको पता ही होगा अगर आपने प्रियम्बल पढ़ा होगा तो कि इसे equality of status and equality of opportunity ये बातें प्रियम्बल के अंदर कवर्ड हैं। दूसरा देखिए बोला जा रहा है जो unity and integrity of the nation है वो प्रियम्बल में शुरुआत में नहीं था। तो अगर आप इस सेकंड को देखें तो आपको पता होगा तीन वर्ड ऐड किए गए प्रियम्बल में, कौन कौन से, सोशलिस्ट, इंटीग्रिटी और सेक्युलर। तो डेफिनेटली इंटीग्रिटी वर्ड शामिल नहीं था, तो सेकंड वाला भी फिर करेक्ट बनता है, क्योंकि ये जो एक्सप्रेशन है unity and integrity of nation, ये एज अ होल फ्रेज तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं था, सिर्फ यूनिटी ऑफ the nation था, तो इंटीग्रिटी वर्ड को बाद में जोड़ा गया, तो सेकंड तो बिल्कुल सही बनता है कि हाँ सही बात है, the expression unity and integrity of the nation was not there in the preamble since in the beginning, यानी शुरुआत से ये वर्ड, ये फ्रेज जो है वो हमारे संविधान के अंदर नहीं था, तो हमारे प्रियम्बल के अंदर नहीं था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है फिर, ऑप्शन सी, दोनों ही बातें यहाँ पे सही है।
सो, ये हमारा प्रियम्बल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं sovereign socialist secular democratic republic. फिलहाल में ये वर्ड्स हैं और हमें बताया गया है कि जस्टिस को सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, ये तीन तरह की जस्टिस सिक्योर की जाएगी। लिबर्टी पांच तरह की दी जाएगी, थॉट, थॉट की, एक्सप्रेशन की, बिलीफ की, फेथ की और वर्शिप की। इक्वलिटी ऑफ स्टेटस की बात की जा रही है और and opportunity and to promote among them all. कौन, fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. अब आप यहाँ पे अगर पढ़ें तो बोला गया जो फर्स्ट वाला यहाँ पे है उसे ऐड किया गया forty second constitution amendment act के द्वारा, और जो सेकंड वाला पार्ट है वो भी forty second constitution amendment act के द्वारा ऐड किया गया। सो बेसिकली वही बताया जा रहा है, सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी, ये तीन वर्ड जो ऐड किए गए हमारे प्रियम्बल के अंतर्गत वो forty second constitutional amendment act nineteen seventy six के तहत। ना देखिए यहाँ पे कुछ लोग इस बात को लेके कंफ्यूज हो रहे थे कि ठीक है यूनिटी एंड इंटीग्रिटी हमारे प्रियम्बल के अंदर शुरुआत से नहीं था, बट ये तो वर्ड था ना यूनिटी ऑफ the nation, तो ये समझिए कि एज अ होल फ्रेज की बात की जा रही है ना कि किसी वर्ड की। तो एज अ होल फ्रेज अगर आप देखें तो डेफिनेटली ये फ्रेज हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, इस, इसमें से कुछ वर्ड को जैसे इंटीग्रिटी को बाद में ऐड किया गया, तो सेकेंड वाला बिल्कुल सही बनता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, बोथ वन एंड टू। ना ये लास्ट क्वेश्चन है पॉलिटी का, उसके बाद बाकी के सब्जेक्ट बचेंगे और उससे हम, हम लोग ब-, बहुत सारे सब्जेक्ट हमने कवर भी कर लिए और बाकी के भी कवर करेंगे। देखिए बोला जा रहा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर ए के अकॉर्डिंग कौन सा प्रोविजन मेंशन नहीं है as a duty of every citizen. देखिए पार्ट फोर ए में देखिए ये जो ए बी अगर लिखे रहते हैं तो आप समझ जाइए कि इसे संविधान के अंदर संशोधन करके अमेंडमेंट करके डाला गया है। जैसे अगर फंडामेंटल ड्यूटीज़ की बात करें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके इसे रखा गया, इसलिए पार्ट फोर ए और सिर्फ पार्ट फोर, पार्ट फोर में क्या है डीपीएसपी। तो कौन सा हमारी फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है ये बेसिकली पूछा जा रहा है। To render national service when called upon to do so, यानी जब, अ, हमें नेशनल सर्विस की बात की जाएगी तो ये रेंडर करना है। पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि कौन कौन सी बातें हैं। सो देखिए आर्टिकल 51 के तहत फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में बताया गया और बोला जा रहा है कि कौन कौन सी ड्यूटीज़ होंगी भारत के सिटीजन्स को। सबसे पहली चीज़ to abide by the constitution and respect it ideals and institution, national flag और नेशनल एंथम, इन चीज़ों के रिस्पेक्ट की बात की गई है। चेरिश करना और फॉलो करना नोबल आइडियाज़ को जिसने हमारे नेशनल स्ट्रगल फॉर फ्रीडम को इंस्पायर किया है। तीसरा बोला जा रहा है सॉवरेनिटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी, इन तीन बातों का अपहोल्ड करना और प्रोटेक्ट करना है। चौथा बोला गया है टू डिफेंड द कंट्री, यानी, अ, हमारे देश को डिफेंड करना है और रेंडर करना है national service when called upon to do so, ठीक है, रेंडर करना है national service when called upon to do so. चौथा देखिए प्रमोट करना है हार्मनी को, स्पिरिट ऑफ कॉमन ब्रदरहुड को, सारे ही पीपल्स के अंतर्गत, अ, भले ही वो डिफरेंट रिलीजियस, अ, लिंग्विस्टिक और रीजनल और सेक्शनल डाइवर्सिटी से क्यों ना आते हो। रेनाउंस करना है प्रैक्टिसेस को जो कि वुमेन को लेकर, वुमेन की डिग्निटी को लेकर डेरोगेटरी हो। चौथा, अ, पाँच, ये देखिए छठा, to value and preserve the rich heritage of our composite culture. Composite culture की बात की जा रही है और उसमें आपको वैल्यू को रीच करना है, हेरिटेज को, हेरिटेज को प्रिजर्व करके रखना है। उसके बाद देखिए to protect and improve the national environment including forest, lake, river and wild life and to have compassion for living creatures. बिल्कुल सही बात है, ये हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज हैं। उसके बाद देखिए To, uh, to develop the scientific temper, humanism and the spirit of inquiry and reform. Scientific temper को विकसित करना है, ह्यूमनिज्म यानी मानवता को विकसित करना है, और spirit of inquiry and reform, ये चीज़ें भी हमारी, ह्यूमन, ये, ये चीज़ें भी हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ का पार्ट हैं। सो नाउ हमने देखा फर्स्ट वाला बिल्कुल सही है, रेंडर करना नेशनल सर्विस को when called upon to do so, ये भी हमने देखा। प्रैक्टिस जो कि वुमेन की डिग्निटी के डेरोगेटरी है उन्हें त्याग करना, रिनाउंस करना। To value and preserve a unitary national culture, नहीं हमने यूनिटरी नेशनल कल्चर नहीं देखा, हमने कंपोजिट कल्चर की बात की। कंपोजिट कल्चर का मतलब क्या है, डिफरेंट कल्चर का अमलगमेशन और उसके, आ, सही फ्यूजन जो बोला जाए कल्चर्स का, डिफरेंट कल्चर्स का, different linguistic religious different cultures का अमलगमेशन। तो ये वाला बात जो, ये वाली जो बात है वो फंडामेंटल ड्यूटीज़ का पार्ट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे यूनिटरी नहीं कंपोजिट आएगा, composite culture. To develop the spirit of inquiry and reform, हाँ ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन को ना एलिमिनेशन से करना ज़्यादा सही रहता है, क्योंकि ए सी और डी, जो है वो पार्ट है, सॉरी ए बी और डी पार्ट है, सी पार्ट नहीं है, जिसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है। हालांकि थोड़ा कंफ्यूजिंग है, जिन्हें फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में डिटेल में पता हो, अच्छे से जिन्होंने समझा हो, वही इस क्वेश्चन को आंसर कर पाएंगे, अदरवाइज फिर कंफ्यूज होना बहुत ही आसान है इस तरह के क्वेश्चन में। एक बात यहाँ पे मैं आपको और बताना चाहूँगा कि हमारे जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं और डीपीएसपी हैं, इन दोनों को लेकर आजकल बहुत सारे आर्टिकल पूछे जा रहे हैं, तो इनसे संबंधित बातों को आपको समझना पड़ेगा अच्छे से, क्योंकि देखिए अभी सी, सिविल सर्विस में पूछा गया था कि जो वेल्थ ऑफ कंसंट्रेशन है वो किसे वायलेट करता है, तो ये डीपीएसपी के एक आर्टिकल के अंदर कवर्ड है। तो इस तरह की बातें जब आप डिटेल में समझते चलते हो आर्टिकल्स को, तो ही आप इस तरह के क्वेश्चन अच्छे से कन्फर्म के साथ कर पाओगे, अदरवाइज फिर ऑप्शन इतने कंफ्यूजिंग हो जाते हैं कि उन्हें समझना डिफिकल्ट होता है। सो आई थिंक सारे पॉलिटी के क्वेश्चन कवर हो गए। अगर कुछ छूटेगा तो मिसलेनियस वीडियो में डेफिनेटली कवर कर लेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप पूरी सीरीज को देखना ना भूलें, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा पी वाई क्यूज़ की मदद से। So thank you so much. Channel पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए।